Dear students, today we will do worksheet number 7. In this worksheet, firstly we will learn how we can change improper fraction into a mixed number. So dear students, first question में अगर आप लोग ध्यान देंगे, तो जितनी भी fractions हमें given हैं, वह यह सारे के सारे improper fraction है. और आपको यह बात हमेशे याद रखने हैं, कि आप improper fraction को ही mixed number में change कर सकते हैं. ठीके, तो जैसे हमारा first question है, कि हमें mixed number में change करना है, और हमारा given question है four upon three. Four upon three का मतलब है, कि four divided by three. That means कि आपको चार चीजें बाटनी हैं तीन लोगों में. आप suppose आपके पास चार balls हैं और वो आपको तीन लोगों को देनी हैं. तो आप क्या करते हैं? फोर को three से divide करते हैं, तो three बंजा three. अब आपके पास जो है remainder आगया one. अब ये आपने समझना है कि तीन लोगों को मैं एक-एक ball दे सकती हूँ. ठीके? और एक ball मेरे पास extra आजाती है, तो ये extra ball मैं किसी को भी नहीं दे सकती हूँ. तो तीन लोगों को जो ball मिली है, वो one-one ball मिली है और one ball is a quotient. और जितने लोगों में मैंने वो balls बांटी हैं, that is divisor. तो जब भी आपको mixed number 4 upon 3 को, देखे 4 upon 3 को, अगर आपको mixed number में लिखना है, तो हमेशा formula होता है आपका quotient into remainder upon divisor, ओके, तो quotient क्या है, one, one into, और remainder आपका क्या है, remainder की जगा क्या आएगा, one, और divisor आपका क्या है, three, one into one upon three, it is a mixed number, और mixed number क्या होता है, combination of natural number and proper fraction, अब आप यह देखे 4 upon 3 क्या था, 4 upon 3 था, improper, लेकिन जब आप उसको mixed में change करते हैं, तो combination आजाता है, natural number और proper fraction का, one upon three क्या है, proper fraction है, तो this is how, जो आपका formula रहता है, हमेशा, वो रहता है, mixed number का, जो हमेशा formula रहेगा, that is, quotient into remainder upon divisor, जैसे हमारा अगला question है, B part है, B part is, 41 over 10, means, आपके पास 41 toffees हैं, और वो आपको 10 लोगों में बाटनी हैं, लेकिन division का फंडा क्या होता है, mainly, कि आपको equal चीज़ें बाटनी हैं, तो हम क्या करते हैं, 40 things को 10 लोगों में divide करते हैं, तो 10 से हमने divide किया, तो 10 forza, sorry, यहाँ भए हमारा 40 नहीं है, हमारा है 41, तो 41 को हम 10 लोगों में बाटते हैं, तो 10 forza, 40, और हमारे पास remainder आ गया 1, मतलब यह एक extra हमारे पास toffees रह जाती है, बाकी 10 लोगों को, सब को 4 for toffees मिल जाती हैं, तो 4 is a quotient, and 1 is a remainder, यह extra है, यह हम किसी को भी नहीं देंगे, और कितने लोगों को हमने दी, that is divisor, तो 41 upon 10 का, अगर हम mixed number लिखेंगे, तो वो formula है, quotient into remainder upon divisor, that means, quotient is 4, remainder is 1, and divisor is 10, तो आपका, इस number को आप read कैसे करेंगे, 4 into 1 upon 10, 4 into 1 upon 10, तो this is a mixed number, और आप याद रखिएगा, हमेशा improper fraction को ही mixed number में change किया जाता है, ठीके, इसके बाद, हमारा जो next question है, वो है 11 upon 4, 11 upon 4, 11 things divided among 4 persons, तो आप 11 को 4 से divide करते हैं, और 4 तूजा 8, क्योंकि 4 तूजा क्या हो जाता है, 12, तो अब आप 8 से, 3 आपके पास extra बच जाती है, है न, तो आपका mixed number क्या, यह क्या है, यह 2 क्या है, quotient, और 3 क्या है, remainder, यह आप किसी को भी नहीं देंगे, और यह है devisor, तो 11 upon 4 को mixed number में change कैसे करेंगे, quotient क्या है, 2, 2 into remainder क्या है, 3, 2 into 3 by 4 is your answer, ओकी, then, next is, डी पार्ट आपके कर लेते हैं, E और F आप खुद करेंगे, 29 over 6, तो यह improper fraction है कि 29 things आपको कितने लोगों को बाढ़नी है, 6 लोगों में बाढ़नी है, तो आप क्या करेंगे, 29 को divide करेंगे, 6 लोगों में, तो 6 का table recite करेंगे, 6 forza, 24, and 9 minus 4 is 5, है न, तो अब आप देखिए, हम 6, जो 6 लोग हैं, उनको 4-4 चीज़ हैं, 29 जो भी जिस पी चीज़ का number है, हम सब को 6 के 6 लोगों को 4-4 वो चीज़ मिल जाएगी, है न, और यह 5 जो है, यह extra है, यह remainder है, तो this is quotient, remainder, and this is divisor, तो हमारा mix number क्या हो जाएगा, 29 over 6 is equal to, quotient क्या है, 4, remainder क्या है, 5, 4 into 5 upon 6, तो this is how we will solve this, then, इन में हम कर लेते हैं, एक पार्ट, जी पार्ट कर लेते हैं, 68 over 11, means, 68 things divided among 11 people, तो 68 को, जो भी चीज़ है, 68 balls हो सकती हैं, उनको हम 11 लोगों को दे रहे हैं, तो 11 सिख्जा, 66, और हमारे पास 2 एक्स्ट्रा बज गई, और 11 लोगों को 6, 6 balls मिल गई, ठीक है, अब इसको, यह हमारा है, quotient, यह remainder, और यह divisor, यह ऐसे घूमेगा, यहाँ पर, quotient into remainder upon divisor, तो हमारा mix number क्या बन जाता है, 68 over 11 is equal to, quotient सबसे पहले आएगा, 6 into remainder 2 and divisor 11, तो this is how we convert improper fraction into mixed number, ओके, और एक और हम कर लेते है, 74 divided by 15, ओके, क्योंकि 74 upon 15 है, मतलब 74 divided by 15, 15 forza, 60, क्योंकि 15 forza क्या होता है, 75, तो 74 से बड़ा हो जाएगा, तो हमारा यहाँ पर remainder आजाता है 14, मतलब 15 लोगों को हम 4, 4 things बांट देंगे, और 14 हमारे पास extra हो जाएगी, ठीक है, यह quotient, यह remainder और यह divisor, तो 74 upon 15 का फामूला, quotient into remainder upon divisor के हिसाब से क्या बनेगा, quotient क्या था हमारा 4, remainder 14, and divisor 15, तो this is the mix number, तो this is how you will complete quotient number 1, now, quotient number 2, change into improper fraction, हमें अब गिवन जो quotient है, उसको improper fraction है, चेंज करना है, तो हमारको mix number गिवन है, जैसे ए पार्ट में हमें गिवन है, 2 into 1 upon 3, तो हमीशा याद रखिए, इसको करने का एक ही pattern है, हमारा यह जो आपका diviser और आपका quotient यह दोनों multiply होंगे, और आपका जो remainder है, वो उसमें add होगा, तो आप क्या करेंगे, 2 into 3, 2 threes are 6, और जो आपका यह numerator है, इसको आप add कर देंगे, और upon में 3 है यहाँ पे, तो यहाँ भी 3 रहेगा, तो it is 2 threes are 6, plus 1 upon 3, मतलब 7 upon 3, यह देखिए, mix number को हमने change कर दिया, improper fraction में, इसी तरह से है, 6 into 1 by 4, तो इन दोनों को multiply, 6 और 4 को multiply, और जो 6 और 4 को multiply करके आएगा, उसमें करेंगे, plus 1, तो 6 forza, 24 plus 1 upon 4, upon में यहाँ भी 4 है, और यहाँ भी 4 रहेगा, तो 6 forza, 24 plus 1 upon 4, तो it is 25 upon 4, and the C part is, 1 into 4 by 9, मतलब 1 और 9 multiply होंगे, और जो आएगा उनको multiply करके, उसमें plus 4 हो जाएगा, तो 1 multiplied by 9, plus 4 upon 9, नीचे यहाँ पे 9 था denominator, यहाँ पे denominator 9 ही रहेगा, तो 9 बंज़ा 9, plus 4 upon 9, तो it is 13 over 9, तो this is how, you will complete part ABC, then D part, 33 into 1 upon 3, आप यह भी देखें कि mix number को हम पढ़ते कैसे हैं, तो क्या गड़ते हैं, इन दोनों को, divisor और quotient, यह Q into R upon D है न, तो quotient और divisor multiply होते हैं, और उसमें remainder add कर देते हैं, तो हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ पे numerator, तो numerator हमारा कैसे बनेगा, 33 multiplied by 3, plus 1, 1 उसमें add हो जाएगा, और upon में यहाँ 3 है, तो यहाँ भी 3, तो 33, 3 जा, 99, 99 plus 1 is numerator upon 100, तो 100 upon 3 is your answer, तो यह पार्ट, 10 into 1 upon 10, इस बोथ विल बिल्टिप्लाइट, और उसमें add हो जाएगा 1, तो 10 into 10 plus 1 upon 10, 10 tens are 100, 100 plus 1 upon 10, that is 101 upon 10, F पार्ट, you will do yourself, तो यहाँ दिन, G पार्ट, 12 into 3 by 7, तो divisor or quotient multiply, और remainder उसमें हो जाएगा add, तो हम क्या करते हैं, 12 multiplied by 7 plus 3 upon 7, 12, 7s are 84 plus 3 over 7, and 84 plus 3 is 87 over 7, and H part you will do yourself, and I part is 4 into 7 upon 8, तो these both quotient and divisor multiplied, और उसमें remainder add हो जाएगा, 7 add हो जाएगा, ठीके, तो 4 into 8 plus 7 upon 8, तो 32 plus 7 upon 8, 39 over 8, तो this is how you will complete I, तो this part, so dear students, now you will complete worksheet no. 7 of unit 9 in your Mathsphere notebook.